Assalamu alaikum to all of you, welcome to my channel Federal Public Service Commission के थूरू 492 vacancies का जो है वो announcement हुई है Inspector Inland Revenue के लिए BPS 16 की ये job है जिसके लिए eligibility criteria जो उन्होंने डिफाइन किया है वो है economics, business administration, commerce, statistics या law में से किसी भी एक discipline में आपके पास जो है वो bachelor degree होनी चाहिए और second class और grade C acceptable है अब यहां पर कुछ लोगों के सवालाद थे queries थी है कि जी बहुत सारे लोगों होते है जिनोंने engineering में stats पढ़ा होता है ठीक है या फिर आपने business administration का कोई course पढ़ा हुआ है ठीक है या फिर आपने economics भी बहुत सारे लोगों ने जो है as a subject जो है वो अपनी degree में पढ़ा होता है तो क्या यह लोग eligible है तो answer जो है वो है आप लोग eligible नहीं है ठीक है FPC क्या करता है exam ले लेता है लेकिन जब जो है वो आप exam के बाद आपको bio data form दिया जाता है वो bio data form में आप सारे document भीजवाते हो अपनी degree भीजवाते हो और फिर आपको जो है वो reject कर दिया जाता है आपकी degree की basis पे तो मैं आपको यहीं पे clear करता हूँ अगर आपकी degree इसमें से कोई एक नहीं है तो आप जो है वो ना ही समझे ठीक है जी आचा यह rumor का जो है वो एक जवाब मेरी तरफ से आ गया है अचा उसके बाद जो है वो हम बात करते है कि जी preparation tips क्या होनी चाहिए syllabus की सबसे पहले में बात करूँगा तो fpac के तरू जो induction होती है उसमें सबसे important part होता है आपका English का जिसके 20 marks के MCQs आते है और यह 20 marks के MCQs जो है वो क्या contain करते है सबसे important जिसमें आपके parts of speech है आपको वो पता हो ठीक है यहाँ पर मैं preparation की tips भी साथ में देता जाओंगा कि किस तरह से आपने लेके चलना है आपने पहले part of speech से शुरू करना है ठीक है noun, pronoun, adjective एड़ोब की types वगरा और preposition तियार करो अपने इन सब को जब आप तियार कर लोगे तो फिर आपका आएगा sentence correction यानि जब sentence correction पूछा जाता है तो उसमें वो इन तमाम चीजों में से कोई एक error दे रहा होता है तो जब आप यह basics तियार कर लोगे तो आपने sentence correction तियार करना है क्योंके sentence correction अक्सर पूछ लिया जाता है तो फिर जो second most important चीज है वो आपकी यहां पर आ जाती है vocabulary ठीक है क्योंके word appropriate word यूज करने होते हैं ठीक है कहीं पर जुमला दिया होगा आपको appropriate word यूज करने होंगे then preposition जो है वो काफी जादा पूछ लिया जाते है article भी कभी कभी पूछ लिया जाते है तो ये FPC का जो English का portion होता है ये fix नहीं होता कुछ भी के यहीं से आएगा ये जो चीजे मैंने तमाम चीजें जो discuss किये हैं इसमें से वो कुछ भी पूछ लेता है तो आपने basics को अपनी strong करना है और जिस तरह से मैंने बताया है चीजों को लेके चलना है ऐसे ही आपने जो है वो एक pattern को follow करते वे लेके चलना है further ये कि मैं basics के हवाले से आपके infinitive guarantee पार्टिसिपल हो गए ठीक है और जो है वो आपके basics जो है clause phrase हो गए इसके हवाले से videos भी upload कर दूँगा ताकि अगर किसी को जो है वो बुक reading में problem हो रही है तो वो भी उसके लिए असानी हो जाए then second जो आपका part है वो है Pakistan affairs का Pakistan affairs के हवाले से जो है वो मैं आपको बताता चनू कि यहां पर आपके जो है वो पाकसान की history जो है वो 1857 से लेकर बलके इससे पहले भी जो है आपकी जो 712 मोहमद बिन कासिम से लेकर फिर जो dynasties आई है आपकी ठीक है तुगलक हो गई, slave हो गई, slave के बाद तुगलक फिर आपकी जो है वो मोगल डाइनस्टी जो होगी तो यह सारी चीजे है आपको पता हूँ इवेंट्स आपने पड़े हुए हो ठीक है फिर आप 1857 से लेकर प्रसाइज़ी थोड़ा सा पड़ो इवेंट्स जो मोटे मोटे इवेंट्स आपके ठीक है कॉन्फरेंस कब हुई ठीक है फिर आपके जो है वो अल्लामा इक्बाल और काइद आदम के हवाले से जो इंपॉर्टन डिवेंट्स यह आपको हिस्टोरीकली बता हूँ ठीक है फिर आप आजाओ जिग्रिफी के ऊपर ठीक है जिग्रिफी में आपको पता हो कि पाकिस्ता काज़ान के रिसोर्स की बात करें तो Mountain Range आपकी जो है वो फिकिन हाइस आपके पास जो है वो Mountain Range जो आपकी है उसमें पांच जो है वो 1000 मेटर से बड़ी आपके पास mountain ranges थी कैग है sorry mountains प्र mountain ranges अपके जो है वो rivers हो गये ठीक है glaciers हो गए आपके, passes आपके हो गए, ठीक है, तो geography भी काफी important part है, फिर आप जो है वो आजाओ, current जो Pakistan affairs हैं, उनके ओपर, कि जी कौन-कौन से important events हुए पिछले दो सालों के अंदर, ठीक है, उसमें, जैसे इमरान खान की speech उठा लो, ठीक है, वो भी काफी जादा prominent हुई थी अपने time में, फिर जो पाकिस्तान और इंडिया के दर्मियान, जो conflict हुआ, वो 25 FAB को जो है, वो infiltration उनने करने की कोशिश की, उनके मिग जो जहाज से वो गिराए गए, तो इस तरह के जो जो इवेंट्स हैं, फिर 5th August का जो वाकिया है, उसके हवाले से, तो मोटे मोटे इवेंट्स आपको पता होनी चाहिए, पाकिस्तान फेर्ज में, ठीक है, देन जो next part है, वो आपका Islamic studies है, Islamic studies से जो है, वो आपसे कुन सी सूरत में twice बिसम इल्ला आती है कौन सी में बिसम इल्ला नहीं आती है ठीक है फिर कौन सी सूरत में किस हवाले से जिकर किया गया जंगों के हवाले से बैटल्स जहें उनको आप देखो हुजूर। पार्ट्स में अगर आप डिवाइड करो तो तीन मेजर अगर आप तो इसको डिवाइड करो कुरान हो गया सूरत असीरत हो गई और फिर हुजूर। पार्ट्स में अगर आप डिवाइड करो तो इस्लामिक स्टडीज का काफी अच्छा आपका पोर्शन निकल जाता है फिर टाइटल्स के हवाले से पढ़ लो कि कौन से सहाब सहाबी को किस टाइटल से याद किया जाता भी धादा, यह सारी चीन इस्लामिक स्टडीज में और आपके जो हिस्टारिकल events थे फिर आप आजाओ के ऊपर तो आपको तो प्रेज़ेंट प्रैम मिनिस्टर कैसे चेंज हो रहें, कहां पे कॉन से प्रेजिवेंट हैं, कौन सी पार्टी ने कहां पे जो हो हो रूकूमत क फर्दर अगर देखो तो current affair में जितनी भी आपकी international organizations हैं उनको भी आप count कर सकते हो ठीक है जी 5 होगी आपकी UNO होगी इसके जो सलाना जलास होते हैं उनके ओपर नजर होनी चाहिए क्या-क्या बाते हुई ठीक है कब हुई ठीक है ये सारी चीज़ें आपको पता हो SEO के हवाले से पता हो आपको OIC के हवाले से पता हो ठीक है important events जो current affairs में आ जाते हैं आपके जो पूरी worldwide जो current events हो रहे हैं उसके बारे में आपको knowledge होनी चाहिए then जो key concept of computer studies में आपको shortcut keys पता होनी चाहिए हैं ठीक है आपको computer की basic knowledge होनी चाहिए MS Office Word PowerPoint इससे सवाल आते हैं यूजिली FPHC के अंदर अच्छा जी ये था syllabus आपका और किस तना आपने इसको तयार करना है उस पर भी मैंने बात कर ली अगली वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि English के हवाले से कुछ basic concept आप लोग के clear करूं और कम टाइम में ज्यादा आपको सिखा सकूँ book rating आप खुद भी कर सकते हो लेकिन मेरी कोश्च होगी मैं आपको कम टाइम में थांक यू सो मच अला हाफिफ